नमस्कार दोस्तों, तो आज का जो हमारा सेशन यहाँ पर होने वाला है वो संबंधित है हमारे कंप्यूटर के प्रश्न से। हम यहाँ पर प्रीवियस ईयर में आए हुए जो क्वेश्चन हैं उनको यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं और साथ साथ हम यहाँ पर डिटेल में भी बात करेंगे। डिटेल में बात करने से ये लाभ होता है कि आपकी जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है किसी टॉपिक पर वो यहाँ पर इम्प्रूव होती है। तब उस टॉपिक से अगर कोई संबंधित प्रश्न यहाँ पर पूछा जाता है तो उसके सही होने के जो चांस हैं वो यहाँ पर बढ़ जाते हैं। तो पहला जो हमारे पास यहाँ पर प्रश्न है कि रोम मेमोरी क्या है। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आप शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं तो हम भी यहाँ पर मोटिवेट होते हैं जानकारी आप तक पहुँचाने के लिए। तो अगर हम बात करते हैं जो हमारे पास यहाँ पर रोम है, सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी जो फुल फॉर्म है उसके बारे में। जो हमारे पास यहाँ पर रोम है तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो है यहाँ पर read only memory. Read only memory इसकी फुल फॉर्म है। तो अगर हम बात करते हैं कि यह केवल पढ़ने के लिए यहाँ पर होगी, तो सही आंसर जो हमारे पास इसका होगा वो होगा यहाँ पर ए। केवल पढ़ने के लिए ही हम यहाँ पर रोम यानी रीड ओनली मेमोरी का यूज़ करते हैं। अगर हम बात करते हैं ये एक तरीके से यहाँ पर जो है स्थायी मेमोरी है, यानी परमानेंट मेमोरी भी हम इसको यहाँ पर बोलते हैं। अगर हम बात करते हैं हमारे कंप्यूटर में दो टाइप्स की मेमोरी यहाँ पर हमें देखने को मिलती है, यानी there are two types of memories. First one अगर हम बात करते हैं तो ये है हमारे पास यहाँ पर एक्सटर्नल, और सेकंड वन हमारे पास है यहाँ पर इंटरनल मेमोरी। आप इसके नाम से ही यहाँ पर आ, समझ सकते हैं, एक हमारे पास है एक्सटर्नल और दूसरी हमारे पास यहाँ पर इंटरनल। एक्सटर्नल मतलब हमारे पास ये हमारे पास है जो वो बाह्य मेमोरी है और ये हमारे पास यहाँ पर आंतरिक मेमोरी है। इसके एग्जाम्पल आप अपने डेली लाइफ में भी यूज़ करते हैं। एक्सटर्नल मेमोरी में सबसे अच्छा जो अब एग्जाम्पल आपको देखने को मिलता है, या तो वो यहाँ पर हो सकता है आपकी पेन ड्राइव। सेकेंड वन हमारे पास है आपकी हार्ड डिस्क। थर्ड वन हम ले सकते हैं, अब उसका चलन काफ़ी कम हो चुका है, डीवीडी। डीवीडी फॉर्म में भी आपको यहाँ पर जो मिलता है वो भी हमारी जो है एक्सटर्नल मेमोरी है। दूसरा बात करते हैं हमारे पास यहाँ पर इंटरनल मेमोरी की। तो इंटरनल मेमोरी हम यह देखते हैं हमारे पास there are only two types की इंटरनल मेमोरी हमें देखने को मिलती है। फर्स्ट वन है हमारे पास यहाँ पर RAM and the second one is ROM. तो जो रोम है हमारी, ये हमारी इंटरनल मेमोरी के रूप में हम इसको यहाँ पर देखते हैं। अगर हम बात करते हैं दोनों के बीच में यहाँ पर क्या डिफरेंस है रैम और रोम के बारे में, तो अगर हम बात करते हैं, पहले बात करेंगे इसकी जो है हम यहाँ पर डेफिनेशन के बारे में। तो जो इसकी यहाँ पर डेफिनेशन होगी कि जो रैम है वो एक ऐसी मेमोरी है जो आपने कोई अपने कंप्यूटर के अंदर कोई प्रोग्राम या कुछ इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग की है तो वो सारा कार्य जो होगा वो रैम के अंदर होगा। रैम को हम बोलते हैं यहाँ पर random access memory, random access मेमोरी। तो रैंडम एक्सेस मेमोरी जो यहाँ पर है उसका काम यही है कि आपने जो कोई भी डाटा या कोई भी इंफॉर्मेशन कंप्यूटर को दी है वो उसका कार्य यहाँ पर करता है, और जितनी भी वो सब सूचनाएँ हैं आपके कंप्यूटर के चलाने के दौरान ही वो सारी जो है वो हमें रैम में देखने को मिलती है। अगर हम बात करते हैं जो रैम है ये अस्थायी यानी रोटेटेड मेमोरी इसको हम बोल सकते हैं, यानी ये क्या है, ये हमारे यहाँ पर अस्थायी मेमोरी है। अगर हम बात करते हैं रैम, जैसे ही आप अपने कंप्यूटर को शटडाउन करते हैं रैम के अंदर जितना भी डाटा आपने यहाँ पर स्टोर किया है वो सभी यहाँ पर नष्ट हो जाता है। तो ये हमारा संबंध था यहाँ पर रैम से। अब हम बात करते हैं आपकी रैम यानी रीड ओनली मेमोरी से संबंधित। इसको हम नॉन वोलेटाइल मेमोरी बोलते हैं, यानी ये हमारी पर क्या है, ये हमारी यहाँ पर स्थायी मेमोरी है। जितने भी हमारा जो बेसिक इनपुट होता है और उसका ये डाटा को स्टोर करने का काम यहाँ पर करती है। जितना भी हम डाटा यहाँ पर स्टोर करते हैं वो सारा हमारा जो है कहाँ स्टोर होगा, वो हमारा सारा होगा यहाँ पर रोम के अंदर। इसकी अगर हम बात करते हैं कुछ विशेषताएँ भी हैं। मेमोरी में जितना डाटा स्टोर होगा, जितने भी हम डायरेक्शन देंगे वो केवल यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ उसको हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, केवल हम उसको यहाँ पर पढ़ सकते हैं, उसको हम यहाँ से जो है हटा नहीं सकते, यानी हम उसको यहाँ पर डिलीट नहीं कर सकते। रैम रोम के अंदर जो होगा उसको हम यहाँ पर हटा नहीं सकते। और अगर हम कंपैरिजन करते हैं यहाँ पर रैम के अंदर, जैसे ही आपने अपना कंप्यूटर शटडाउन किया और शटडाउन करते ही रैम के अंदर जो डाटा था वो सभी यहाँ पर समाप्त हो जाता है। तो अगर इस तरीके का प्रश्न आपको कोई मिलता है एग्जाम में तो आप इजीली आप उसको यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास जो यहाँ पर प्रश्न है कि स्मृति यानी मेमोरीज, तो आपकी मेमोरी में जो आंकड़े हैं, आंकड़ों की स्थिति का विशेष रूप से व्यक्त करने का साधन यहाँ पर क्या है? तो अगर हम बात करते हैं इसका जो सही आंसर होगा वो होगा यहाँ पर बी, यानी मेमोरी का एड्रेस। मेमोरी का एड्रेस ही यहाँ पर इसका सही आंसर होगा। इसको अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कि आपने अपने लैपटॉप या आपके पीसी में कोई भी डाटा जो है स्टोर किया है वो बिना एड्रेस के स्टोर नहीं हो सकता। यदि आप दोबारा उसको फिर एक्सेस करोगे अपने डाटा को तो वो बिना एड्रेस के यहाँ पर उसका जो पाथ है वो सही जगह नहीं होगा, अगर वो उसका एड्रेस वहाँ पर सही नहीं आपको पता है। तो ये पूरा काम ही जो है वो कंप्यूटर के अंदर ही लगातार चलता रहता है कि आंकड़ों की स्थिति का विशेष रूप से व्यक्त करने का साधन यहाँ पर क्या है, तो वो है यहाँ पर मेमोरी एड्रेस। सही आंसर जो इसका होगा वो होगा यहाँ पर भी। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास जो प्रश्न है यहाँ पर वो है कि सीडी रोम का पूर्ण रूप क्या है। तो अगर हम बात करते हैं जो हमारे पास यहाँ पर सीडी रोम है, इसकी जो फुल फॉर्म यहाँ पर होगी कि उसका पूर्ण रूप क्या होगा, उसका पूर्ण रूप होगा यहाँ पर compact disc read only memory. तो अगर हम बात करते हैं सही आंसर जो हमारे पास उसका होगा वो होगा यहाँ पर क्या, सही आंसर है हमारे पास इसका यहाँ पर बी।
सही आंसर है हमारे पास यहाँ पर बी, यानी compact disk read only memory सही आंसर है। अगर हम बात करते हैं इसके यहाँ पर काम की, जो हमारे पास सी डी रोम है, अब हमने बात की ये रोम है यानी रीड ओनली मेमोरी है और कॉम्पैक्ट डिस्क है, तो ये एक तरह का क्या है हमारे पास, इसकी जो है वो क्या है, ऑप्टिकल डिस्क है, यानी ये क्या होगी हमारे पास, ऑप्टिकल डिस्क होगी और इसके अंदर हम अपने डाटा को जो है वो स्टोर कर सकते हैं और संग्रहित कर सकते हैं। डाटा को एक बार संग्रह करने के बाद हम इसको जो है वहाँ पर रिमूव नहीं कर सकते और कोई भी नया डाटा हम इसमें यहाँ पर स्टोर भी नहीं कर सकते। तो ये सी डी रोम के साथ हमें कुछ खामियां दिखाई पड़ती हैं। अगर हम बात करते हैं ये हमारी कौन सी है, ये हमारी यहाँ पर सी डी रोम के बारे में हमने बात की। नेक्स्ट हम चलते हैं अपने प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास जो यहाँ पर प्रश्न है कि कंप्यूटर के संबंध में रैम का क्या तात्पर्य है, ये हमने अभी डिस्कस किया है अपने पिछले प्रश्न में। तो जाहिर सी बात है कि इसका सही आंसर आपको पता होगा तो आप कमेंट बॉक्स में भी इसको लिख सकते हैं। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा यहाँ पर रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर है तो वो है यहाँ पर random access memory, that is a B, random access memory. जो रैंडम एक्सेस मेमोरी है ये क्या है हमारी यहाँ पर अस्थायी मेमोरी है। आपने कंप्यूटर पे काम किया, कुछ काम किया, तब तक वो डाटा आपका यहाँ पर स्टोर होगा। जैसे ही आपने अपने कंप्यूटर को शटडाउन किया, शटडाउन करते ही यहाँ पर रैम में जो डाटा है वो आपका यहाँ पर समाप्त हो जाता है। डिटेल में हमने पिछले प्रश्न में बात की है, सही आंसर इसका यहाँ पर बी। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट जो हमारे पास यहाँ पर प्रश्न है कि एक्सेल स्प्रेडशीट की जो मूल इकाई है जहाँ पर डाटा की एंट्री की जाती है वो यहाँ पर क्या कहलाती है। जो हमारी यहाँ पर एक्सेल सीट स्प्रेडशीट्स है उसमें जहाँ डाटा की एंट्री होगी तो उसको हम यहाँ पर बोलते हैं सेल। सेल यानी एक तरीके का उसका यहाँ पर ये बॉडी पार्ट है और यह जो है वो पूरा की तरह हम बात करते हैं यहाँ पर आपके कॉलम और रो के इंटरसेक्शन से यहाँ पर बनता है। रो और कॉलम के इंटरसेक्शन से यहाँ पर ये डिवाइड होता है। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं इसके पूरे फंक्शंस के बारे में तो जो पूरा फंक्शन यहाँ पर हमें दिखाई पड़ता है इसका, तो वो कुछ इस तरीके से है कि जैसे अगर हम बात करते हैं कि आपने, अगर हम एग्जांपल इसका लेते हैं कि सेल एड्रेस बी एट का यहाँ पर क्या अर्थ होगा। बी एट का यहाँ पर अर्थ होगा कि आपका जो कॉलम है यानी आपका जो सेल्स का जो कॉलम है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से लिखा होगा कि ए का यहाँ पर हो गया और बी का यहाँ पर हो गया, तो ये यहाँ पर डिवाइड होंगे इस तरीके से। इसका जो यहाँ पर बी कॉलम में एट स्प्लिट में यानी वन टू थ्री फोर ऐसे करके यहाँ पर जो एट नंबर होगा उसमें यहाँ पर डाटा की आपकी एंट्री की जाएगी। तो जो आपकी एक्सेल स्प्रेडशीट है वहाँ पर डाटा की एंट्री जो है वो किसके अंदर की जाती है, वो हमारे सेल के अंदर की जाती है। सेल को कई बार आप जो है बॉडी यानी उसका जो बॉडी पार्ट्स है उसको भी यहाँ पर डिवाइड कर सकते हैं।
अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट जो हमारे पास यहाँ पर प्रश्न है कि ओरेकल क्या है। ओरेकल क्या है? जो हमारे पास यहाँ पर ओरेकल है, ये एक तरीके से अगर हम बात करते हैं, ये क्या है, डाटा सॉफ्टवेयर है। डाटा सॉफ्टवेयर यहाँ पर ओरेकल है और इसका जो निर्माण या हम बात करते हैं इसका जो प्रोडक्शन किया था वो ओरेकल फाउंडेशन ने किया था। और मेन अगर हम बात करते हैं जो हमारे पास यहाँ पर ओरेकल है वो क्या है, जो डाटाबेस मैनेजमेंट है उसके एक ऐसे सिस्टम का निर्माण करता है, एक ऐसे प्रोग्राम का निर्माण करता है जो यूज़र को उसका डाटा बेस डाटाबेस की कुछ भी रचना करने यानी उसका जो है निर्माण करने और उसका सही तरीके से उसको मेंटेन करने यानी डाटाबेस का यहाँ पर निर्माण करने और उसको यहाँ पर मेंटेन करने का काम ओरेकल के माध्यम से किया जा सकता है। मेन इसका जो पर्पज़ है आपके डाटा को स्टोर करना, नई नई एंट्रीज वहाँ पर प्रोवाइड करना, पूरा काम यहाँ पर ओरेकल बेस के द्वारा किया जाता है। ये क्या है, एक डाटा सॉफ्टवेयर है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास जो यहाँ पर प्रश्न है कि बेसिक निम्न में से कौन सी एक भाषा है। देखो कंप्यूटर में अलग अलग भाषाएं होती हैं, उनमें से एक भाषा जो है वो बेसिक है और बेसिक भाषा यहाँ पर पूछी गई है कि वो कौन सी है। तो जो सही आंसर इसका होगा वो होगा यहाँ पर प्रोसीजरल। प्रोसीजरल भाषा यहाँ पर जो है वो बेसिक है। देखो अगर हम बात करते हैं, दो तरीके से हमने इसको डिवाइड किया हुआ है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर प्रोसीजरल भाषा की, तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कौन कौन सी भाषा को इसके अंडर हम रख सकते हैं, कई बार एग्जाम में उन भाषाओं के बारे में प्रश्न पूछा गया है, तो साथ साथ हम उनको उनको भी यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। अब हम बात करते हैं सबसे पहले यहाँ पर प्रोसीजरल लैंग्वेजेस के बारे में। तो कौन कौन सी भाषाएं हैं, सी, गो, फोर्ट्रॉन। फिर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कौन सी भाषा होगी, वो होगी यहाँ पर फिर पास्कल और आपकी यहाँ पर बेसिस। ये पांचों भाषाएं जो हैं वो आपकी प्रोसीजरल भाषाएं हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं यहाँ पर object oriented language, objective oriented जो लैंग्वेज है वह कौन कौन सी लैंग्वेज यहाँ पर होंगी। अगर हम बात करते हैं इन भाषाओं के बारे में तो कम, जो हमारे पास जो कंप्यूटर है वो अलग अलग भाषाओं में काम करता है, अलग अलग लैंग्वेज में काम करता है, ताकि सही तरीके से डाटा को हम स्टोर कर सके, काम कर सके वहाँ पर। तो पूरा प्रोसीजर इन लैंग्वेज के थ्रू ही यहाँ पर होता है। इसको हमने दो भागों में डिवाइड किया गया है, प्रोसीजरल और ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड। प्रोसीजर में हमारी जो है वो सी है, गो है, फोर्ट्रॉन्स है, पास्कल है और बेसिक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड लैंग्वेज के बारे में। तो इसमें कौन कौन सी भाषाएं होंगी आपकी, एक तो होगी इसमें सी प्लस प्लस, फिर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर वो हो जाएगी डेल्फी, फिर अगर हम बात करते हैं थर्ड के बारे में फिर वो हो जाएगी यहाँ पर जावा। जावा भी आपकी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। और फिर हो जाएगी यहाँ पर सी हैशटैग। फिर अगर हम बात करते हैं पर्ल, फिर ऐसे ही बात करते हैं Python Python language, Java language काफ़ी आजकल चलन में है। फिर हम बात करते हैं पीएचपी। अब ये जितनी भी भाषाएं हमने यहाँ पर बात की हैं ये क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। अब इस तरह के प्रश्न आपको अगर मिलते हैं कि अगर एग्जाम में भी पूछ ले कि सी प्लस प्लस किस तरह की भाषा है, तो सी प्लस प्लस यहाँ पर क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। ऐसे ही जो जावा है वो भी यहाँ पर क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। अब इनके बारे में प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है आपके अगले वाले आने वाले एग्जाम में। सी प्लस प्लस या जावा काफ़ी महत्वपूर्ण लैंग्वेज, पाइथन भी काफ़ी महत्वपूर्ण लैंग्वेज अब है। तो सही आंसर इसका जो होगा वो यहाँ पर पूछा गया है बेसिक के बारे में, तो बेसिक क्या है, प्रोसीजरल लैंग्वेज है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास जो प्रश्न है वो यहाँ पर यह है कि किस संगठन की वेबसाइट पर डॉट कॉम अंश सूचित करता है। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो होगा यहाँ पर आपका डी कॉमर्शियल, यानी जो हमारे पास डॉट कॉम है वो यहाँ पर संबंधित है हमारे कॉमर्शियल लैंग्वेज से। अब अगर हम बात करते हैं इस तरह के जो आप देखते हैं कि अगर हम बात करते हैं कि कि अगर आपने किसी भी साइट के पीछे ई डी यू लिखा हुआ देखते हैं, ये भी क्या है, एक डोमेन नेम ही है, ये संबंधित है आपकी एजुकेशन साइट से। ऐसे ही अगर हम बात करते हैं डॉट नेट, ये भी कई बार आप देखते होंगे, डॉट जी ओ वी, तो जितनी भी गवर्नमेंट की साइट्स हैं उनके अलग अलग डिवाइड अप कर दिया है गवर्नमेंट ने, तो ये भी क्या है, ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है, ये आपकी एजुकेशन संबंधित वेबसाइट होगी, ये आपकी जनरल वेबसाइट होगी। तो ये सभी क्या हैं, तो आपकी ये क्या है, टॉप लेवल डोमेन है। ऐसे ही अगर हम बात करते हैं अन्य क्या हो सकता है, अलग आप देख सकते हैं डॉट इन्फो भी अगर आप देखते होंगे, तो ये सब क्या है, ये आपके डोमेन, आपके डोमेन नेम एक्सटेंशन है। और जो डॉट कॉम का यहाँ पर मतलब होगा वो होगा यहाँ पर आपका कॉमर्शियल, कॉमर्शियल आपका होगा। कई बार आप ऐसे देख सकते होंगे कि E D U dot U S, यानी ये क्या है, यू एस यूनाइटेड स्टेट की कोई एजुकेशनल साइट है। तो इसका जो मतलब होगा कि अमेरिका में कोई एक शैक्षणिक संस्थान की ये जो है वो साइट है। ऐसे ही अगर आप देखते हैं यूएस या E D U dot in, in for India, अगर आप ऐसे देखते हैं डॉट इन, तो ये इनका क्या मतलब होगा यहाँ पर, वो हो गया इंडिया के अंदर कोई एजुकेशनल संस्थान की साइट है। तो सही आंसर जो उसका होगा वो होगा यहाँ पर कॉमर्शियल। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट हमारे पास जो यहाँ पर प्रश्न है कि ओ एम आर का क्या तात्पर्य है। देखो ओ एम आर की अगर हम बात करते हैं तो ये आपका, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा यहाँ पर ऑप्टिकल मार्क रीडर। सही आंसर है इसका यहाँ पर क्या, ऑप्टिकल मार्क रीडर। कई बार इसको जो है हम बोल सकते हैं, कई कई बार किसी किसी एग्जाम में इसको यहाँ पर बोला जाता है कि ऑप्टिकल, ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्नाइजेशन, कई बार आपको एग्जाम में ये भी मिल सकता है या एग्जाम में आपको क्या मिल सकता है, ऑप्टिकल मार्क रीडिंग। तो इसका अगर हम बात करते हैं इसका क्या कार्य है, तो इसका हम यूज़ करते हैं कि किसी कागज़ पर पेन या पेंसिल की अनुपस्थिति या अनुपस्थिति को जांचा यहाँ पर जाता है। आपको अगर आपको अगर हम बात करते हैं जो आपकी ओ एम आर शीट है, जो आपकी जब आप किसी भी एग्जाम में यहाँ पर जो है अपने क्वेश्चंस को फिल करते हैं ऐसे गोले के अंदर अलग अलग ऐसे करके, तो ये जो है ये किस तरीके से हम रीड करते हैं, ये ओ एम आर शीट के द्वारा ही हम इसको जो है रीड करते हैं कि आपका जो है कौन कौन सा यहाँ पर सही होगा, कौन कौन सा यहाँ पर गलत होगा, वो किसके द्वारा क्या आता है, ओ एम आर के द्वारा ही वो यहाँ पर हम सोल्व करते हैं। तो सही आंसर जो उसका होगा वो होगा यहाँ पर ऑप्टिकल मार्क रीडर। सही आंसर इसका यहाँ पर ए। अब हम बात करते हैं आपके नेक्स्ट प्रश्न की तरफ, और नेक्स्ट हमारा जो है ये लास्ट प्रश्न है। तो कि सही आंसर इसका जो होगा, हम बात करते हैं पहले I R C. I R C का क्या तात्पर्य है? देखो अगर हम बात करते हैं I R C का क्या मतलब है, तो I R C यहाँ पर क्या है, इंटरनेट रिले चैट है। इंटरनेट रिले चैट यानी एक पाठ्य आधारित चैट प्रणाली है जो कि दुनिया भर के क्या है, करोड़ों लोगों को वास्तविक समय में यानी रियल टाइम में क्या करती है, कम्युनिकेशन का रियल टाइम में क्या करती है, कम्युनिकेशन प्रोवाइड करती है। यानी आप बातचीत आपस में कर सकते हैं, रियल टाइम में कम्युनिकेशन कर सकते हैं, रियल टाइम में ही क्या कर सकते हैं आप यहाँ पर चैट भी कर सकते हैं। तो इंटरनेट रिले चैट यहाँ पर ये कम्युनिकेशन प्रोवाइड करने वाला एक क्या है, संस्थान है, तो एक तरीके से सॉफ्टवेयर है। तो आई सी आर का क्या मतलब होगा यहाँ पर, इंटरनेट रिले चैट। कई बार इसकी जो है वो डेफिनेशन भी आपको एग्जाम में देखने को मिल सकती है, इंटरनेट रिले चैट। तो आई सी आर का मतलब ये हो गया इंटरनेट रिले चैट। सही आंसर इसका जो होगा वो होगा यहाँ पर बी। तो ये प्रश्नों को हमने डिस्कस किया और साथ साथ में डिटेल में बात की। तो आशा करते हैं आपको ये चीज़ पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आप शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं तो हम भी यहाँ पर मोटिवेट होते हैं जानकारी आप तक पहुँचाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।